नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक और आपका स्वागत है Deepak Talks में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो उन सब लोगों के लिए जिनको हमेशा डाउट रहता है कि ये GRATUITY क्या होती है। दोस्तों मुझे भी पहले डाउट था, मैंने बहुत सारी वीडियोस को देखा, बहुत सारी साइट्स पे विजिट किया, स्टडी किया, बहुत सारी जगह पढ़ने के बाद ये सारा मसाला इकट्ठा करके आप लोगों के लिए इस वीडियो में एक वीडियो में लेके आया हूँ GRATUITY के बारे में। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं GRATUITY क्या है, GRATUITY PAYMENT ACT1972 क्या है, GRATUITY के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, GRATUITY के कौन-कौन दायरे में आते हैं और GRATUITY की गणना किस हिसाब से, किस formula से GRATUITY कैलकुलेट की जाती है, और इसके साथ-साथ डेथ कंडीशन में, मृत्यु की स्थिति में भी किस हिसाब से इसकी गणना होती है, ये सारा कैलकुलेशन हम समझेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो आपको लास्ट तक देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो आपको रिक्वेस्ट है प्लीज़ लास्ट तक वीडियो को देखिएगा। और साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले जानते हैं GRATUITY. दोस्तों GRATUITY क्या होती है? GRATUITY ये वो रकम होती है जो कर्मचारी को संस्था या नियोक्ता या कह लीजिए एम्प्लॉयर की तरफ से दी जाती है। एक संस्थान या नियोक्ता के पास कर्मचारी को कम से कम पाँच साल के लिए काम करना अनिवार्य है, यानी कि अगर आपने पाँच साल काम किया है कम से कम तो ही आप इसके हकदार हैं। आमतौर पर यह रकम तब दी जाती है जब कोई कर्मचारी या तो नौकरी छोड़ता है या रिटायरमेंट के टाइम पे, या उसे नौकरी से हटाया जाता है, या फिर किसी न किसी आकस्मिक मृत्यु होने की स्थिति में, मौत की स्थिति में या किसी दुर्घटना की स्थिति में GRATUITY दी जाती है। तो I think gratuity आपको क्लियर है GRATUITY क्या है। अब आगे जानते हैं यानी कि किन नियमों के तहत इसकी एलिजिबिलिटी है, पात्रता है। दोस्तों GRATUITY PAYMENT ACT1972 के मुताबिक GRATUITY की रकम अधिकतम मैक्सिमम 20 लाख रुपए तक हो सकती है और GRATUITY के लिए कर्मचारी को एक ही कंपनी में कम से कम पाँच साल काम करना अनिवार्य है, जैसा कि आप सब जानते हैं। दोस्तों उससे कम वक्त की की गई नौकरी में अगर पाँच साल से कम नौकरी की है तो GRATUITY की पात्रता नहीं रखता। यानी मान लीजिए किसी एम्प्लॉय ने चार साल ग्यारह महीने कहीं पे जॉब किया है, वो GRATUITY का हकदार नहीं है। पाँच साल कम से कम होना इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, अनिवार्य है। इसके अलावा कर्मचारी की मृत्यु की स्थिति में या दुर्घटना होने पर वो मिलेगी, वो एक अलग क्राइटेरिया है, वो मिलेगी। सो अब जानते हैं कि ये GRATUITY PAYMENT ACT1972 क्या है। सबसे पहले हम जान लें ये वो एक्ट है जिसमें कर्मचारियों के हितों की रक्षा करने के मकसद से साल उन्नीस सौ बहत्तर में GRATUITY पेमेंट एक्ट को बनाया गया। इस एक्ट के तहत माइनिंग क्षेत्र, factories, oil fields, forest areas, company और पोर्ट्स पर काम करने वाले उन तमाम संस्थाओं के कर्मचारियों को शामिल किया गया है जहां पर दस या दस से ज़्यादा कर्मचारी काम करते हैं।
दूसरा अगर जाने तो GRATUITY और पीएफ दोनों बहुत डिफरेंट चीज़ें हैं। GRATUITY के अंदर सारा कंट्रीब्यूशन आपके एम्प्लॉयर का, नियोक्ता का होता है। पीएफ के अंदर एक निश्चित अमाउंट आपका कंट्रीब्यूशन भी होता है, एम्प्लॉय का भी, और निश्चित अमाउंट उसी सेम अमाउंट एम्प्लॉयर का भी कंट्रीब्यूशन। तो दोनों डिफरेंट चीज़ है। I think आपको क्लियर है GRATUITY पेमेंट एक्ट 1972। इसके बाद हम जान लेते हैं कि कौन सी संस्थाएं हैं जो इस एक्ट के दायरे में आती हैं, यानी कि GRATUITY पेमेंट एक्ट के अंतर्गत कौन-कौन सी संस्थाएं आती हैं। दोस्तों, कोई भी कंपनी, फैक्ट्री, संस्था जहां पिछले 12 महीने में किसी भी एक दिन 10 या 10 से ज़्यादा कर्मचारियों ने काम किया हो, वो कंपनी, वो संस्था, वो ऑर्गेनाइजेशन GRATUITY पेमेंट एक्ट के दायरे में आती है। एक बार GRATUITY पेमेंट एक्ट के दायरे में आ गई, बाद में चाहे वो 10 से कम कर्मचारी हो जाएं, वो GRATUITY पेमेंट एक्ट के दायरे में ही रहेगी। सो दोस्तों, GRATUITY पेमेंट एक्ट के तहत किस हिसाब से GRATUITY कैलकुलेट होती है, तय होती है, क्या है वो क्राइटेरिया, वो हम जानते हैं आगे। दोस्तों, दो कैटेगरीज में GRATUITY पेमेंट एक्ट के अंदर बांटा गया है। पहली वो कैटेगरी जो कर्मचारी, ये वो कर्मचारी होते हैं जो 1972 GRATUITY पेमेंट एक्ट के अंतर्गत आते हैं। कैटेगरी 2 में ये वो कर्मचारी होते हैं जो GRATUITY पेमेंट एक्ट 1972 के अंतर्गत नहीं आते हैं। दोनों की कैलकुलेशन थोड़ी थोड़ी डिफरेंट है, दोनों की हम जानेंगे किस हिसाब से कैलकुलेट की जाती है। सबसे पहले मान लेते हैं कि GRATUITY पेमेंट एक्ट के तहत जो कर्मचारी आते हैं उनकी GRATUITY की कैलकुलेशन कैसे होगी। उसका formula है आखिरी वेतन गुना यानी कि मल्टीप्लाई वेतन की अवधि या नौकरी की अवधि, जितने टाइम उसने काम किया, गुना पंद्रह बटे छब्बीस। यहाँ पंद्रह बटे छब्बीस क्या है मैं आपको बता दूं, महीने में औसत वर्किंग डेज 26 वर्किंग डेज लिए गए हैं और उसका महीने का औसत 15 दिन लिया गया है, यानी कि उसको हाफ कर लिया जाए तो 15 दिन का औसत निकाल कर भुगतान किया जाता है। अब यहाँ आखिरी वेतन से क्या मतलब है? आखिरी वेतन यानी कि मूल वेतन प्लस महंगाई भत्ता या कोई कमीशन अलग से अगर कोई मिलता होगा तो, जो किसी भी तरह के बोनसेस वगैरह अगर मिलते हैं तो, इस तरह उसकी मूल वेतन और पंद्रह बटे छब्बीस वाला formula हो गया। अब नौकरी की अवधि कैसे कैलकुलेट होती है, यानी कि किसी कर्मचारी ने मान लीजिए आखिरी साल में छः महीने से ऊपर की नौकरी को पूरा कर लिया तो उसको पूरा साल माना जाएगा, यानी कि पाँच साल या छः साल आठ महीना किसी ने काम किया तो उसको सात साल ही हम कैलकुलेट करेंगे। एक एग्जाम्पल से हम इसको समझ, मान लीजिए कर्मचारी का वेतन किसी कंपनी में आखिरी टाइम में पंद्रह हज़ार रुपये महीना है, उसने छः साल आठ महीना वहाँ पे जॉब की है, अब उसकी GRATUITY कैसे डिसाइड होगी, और वो GRATUITY पेमेंट एक्ट के दायरे में आता है, कैटेगरी वन में आता है। मूल वेतन पंद्रह हज़ार गुना उसकी नौकरी की अवधि छः साल आठ महीने थी तो यहाँ सात साल हो जाएगी, गुना पंद्रह बटे छब्बीस, तो इसकी कैलकुलेशन होके बनेगा साठ हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये।
ठीक है दोस्तों, अब हम देखते हैं GRATUITY पेमेंट एक्ट में जो कैटेगरी टू है, यानी कि जो इस एक्ट के दायरे में नहीं आते, उनकी GRATUITY calculation कैसे होगी। उसमें बस एक डिफरेंस है, वो ये कि मूल वेतन गुणा नौकरी की अवधि गुणा पंद्रह बटे तीस हो जाएगा। वहाँ पर औसत तीस दिन लिया गया है, जो हमने छब्बीस वर्किंग डेज लिए थे, यहाँ पे तीस दिन लिए गए हैं। बट यहाँ एक जो मेजर डिफरेंस है वो ये है कि नौकरी की अवधि, यानी कि किसी कर्मचारी ने अगर छः साल आठ महीने काम किया है तो यहाँ पर छः साल ही माना जाएगा जब तक उसका साल पूरा ना हो जाए। तो इस formula के हिसाब से यहाँ पंद्रह सौ गुणा छः गुणा पंद्रह बटे तीस यहाँ बनेंगे पैंतालीस हज़ार रुपया। दोनों कैटेगरी के कर्मचारियों को अगर डिफरेंस देखें, यानी कि उसको साठ हज़ार पाँच सौ सत्तर मिले उस हिसाब से, इसमें पैंतालीस हज़ार, यानी कि लगभग लगभग पंद्रह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये कैटेगरी वन के कर्मचारियों को ज़्यादा मिलते हैं। I hope कि आपको कैलकुलेशन समझ आ गई है किस हिसाब से GRATUITY की कैलकुलेशन होती है। सबसे लास्ट में अब हम जानते हैं कि मृत्यु की स्थिति में GRATUITY की गणना कैसे होती है। यहाँ पर सीधा सा कैलकुलेशन है, एक तरफ अगर आपकी नौकरी की अवधि, दूसरी तरफ आपकी GRATUITY की कैलकुलेशन। जितना टाइम आपने काम किया उसके हिसाब से कैलकुलेट होती है। मान लीजिए सबसे पहले एक साल से कम आपने काम किया है तो मूल वेतन का दोगुना आपको मिलेगा। आपने एक साल से ज़्यादा लेकिन पाँच साल से कम किया है, मूल वेतन का छः गुना आपको मिलेगा। पाँच साल से ज़्यादा और ग्यारह साल से कम किया है, मूल वेतन का बारह गुना आपको मिलेगा। ग्यारह साल से ज़्यादा और बीस साल से कम किया है तो मूल वेतन का बीस गुना मिलेगा। और बीस साल से ज़्यादा अगर आपने नौकरी की है तो हर महीने की नौकरी के लिए मूल वेतन का आधा आपको मिलेगा। दोस्तों that's all about the gratuity. आपने इस वीडियो में जाना GRATUITY के बारे में, GRATUITY पेमेंट एक्ट के बारे में, GRATUITY कैसे डिसाइड होती है, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या कैलकुलेशन formula है और किस हिसाब से आपको गणना की जाती है इसको formula के हिसाब से। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, कंटेंट आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। Thank you दोस्तों, thank you very much, thank you.